हाय फ्रेंड्स, चलिए मैं आज आपको बताती हूँ कि कैसे आपको अपने गमले की मिट्टी, जैसे हमने पिछले साल फ्लावरिंग प्लांट लगाए थे तो इस साल में हम उनकी मिट्टी को कैसे रिचार्ज कर सकते हैं। जैसे हम अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं ना हर महीने, वैसे हमें हर साल अपनी गार्डन की जो मिट्टी होती है, पॉट्स की जो मिट्टी होती है, उसे भी रिचार्ज करना होता है। तो मैं बताऊंगी कि आप कैसे रिचार्ज कर सकते हैं अपनी जो पॉट्स की मिट्टी है और कैसे पॉट्स को तैयार कर सकते हैं कि आप उनमें प्लांट लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में जाने से पहले अगर आपने मेरा channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और वीडियो अगर हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए मैं दिखाती हूँ सबसे पहले आपको क्या करना है।
सबसे पहले ज़्यादा मेस ना हो इसके लिए आप नीचे कोई प्लास्टिक या फिर बोरी डाल लीजिए। बोरी डालने से क्या होता है कि मिट्टी जो है नीचे फर्श को गंदा नहीं करती है। इसके बाद आप अपने पुराने गमलों को खाली कर लीजिए। इस तरीके से आप खाली कर लीजिए और जो आप गमले खाली कर रहे हैं इनको भी दो दिन के लिए आप धूप में छोड़ दीजिए। धूप में रखने से क्या होगा कि गमले जैसे ये सीमेंट के गमले या फिर प्लास्टिक के गमले होते हैं, इनमें मॉइस्चर की वजह से नीचे फंगस हो जाती है या फिर कीड़े, छोटे छोटे से कीड़े हो जाते हैं, जो आप धूप में रखने से ये मर जाएंगे। इसके बाद आपको करना क्या है, ये जो मिट्टी आपने निकाली है इसे जो जड़ें हैं या जो पुराने प्लांट्स की जड़ें हैं उनको आपको निकाल कर हटा लेना है। ये देखिए पिछले साल मैंने कोको कॉयर डाली थी नीचे गमलों में। इसे गमले बहुत हल्के होते हैं पर ये जल्दी से कंपोस्ट भी नहीं होती है। देखिए मिट्टी कितनी सॉफ्ट है, पिछली बार मेरे गमलों की बिल्कुल हाथ से ही अलग हो जा रही है। इस तरीके से आप जो भी इसमें जड़ें हैं या फिर प्लांट की जो टहनियाँ हैं, इन सबको आप निकाल कर अलग कर दीजिए। इनको निकाल कर फेंकिएगा नहीं, एक कंपोस्टिंग बिन बना लीजिए आप भी अगर अभी तक नहीं बनाया है। इसको उसी कंपोस्टिंग बिन में डालते रहिए। देखिए गार्डन है तो कूड़ा होगा, कूड़ा है तो आपको कंपोस्टिंग की नीड होगी। यूं ही हम अपने गार्डन का कचरा फेंकने फेंकते नहीं हैं, उसको भी हम यूज़ में लाते हैं क्योंकि हर चीज़ यूजेबल है हमारे गार्डन में। ये देखिए इसके बाद आप इसको दो दिन के लिए रख दीजिए आप धूप में, डायरेक्ट सनलाइट में रखिएगा ताकि जिसके जो बैक्टीरिया कीड़े मकोड़े हैं वो सारे मर जाएं या फिर बाहर निकल जाएं। ये देखिए ये मिट्टी को मैंने दो दिन पहले दो दिन धूप में सूखने के बाद देखिए ये मिट्टी कुछ ऐसी हो गई है। इसमें जितने भी छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े थे वो सारे चले गए हैं। अभी मिट्टी थोड़ी सी फ्रेश हो गई है। इसके बाद क्या करना है, देखिए इस मिट्टी को हम लोग पिछली सर्दियों से यूज़ कर रहे थे। भले ही हमने इसमें थोड़ी सी खाद डाली है गर्मी के पौधों में, लेकिन फिर भी ये मिट्टी को हमने सर्दियों के पौधे फिर गर्मियों के पौधे लगाए थे, इसलिए ये मिट्टी अब बिल्कुल न्यूट्रिएंट नहीं बचे हैं अब इसमें। तो हमें इसमें न्यूट्रिएंट ऐड करने होंगे। न्यूट्रिएंट ऐड करने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ सबसे पहले वर्मी कंपोस्ट।
आप चाहें तो गोबर की खाद भी यूज़ कर सकते हैं, पर आप जो भी इसमें यूज़ करें वो पूरी तरह से डिकम्पोज हो चुका हो, क्योंकि अगर डिकम्पोज नहीं होती है खाद तो क्या होता है कि उसमें कीड़े मकोड़े या फंगस की प्रॉब्लम हो जाती है। ये तीन से चार गमलों की मिट्टी है, इसलिए मैं इसमें चार से पाँच मुट्ठी ही सिर्फ वर्मी कंपोस्ट डाल रही हूँ। इसके बाद हम लोग इस बना रहे हैं इस मिट्टी को सर्दियों के फ्लावरिंग प्लांट के लिए, इसलिए हम ऐड करेंगे इसमें आधी मुट्ठी बोन मिल। देखिए बोन मिल का चूरा आपको मिलता है तो आप वो भी डाल दीजिए। मैं ये केमिकल, ये जो मशीन वाली बोन मिल है मैं उसको यूज़ कर रही हूँ। इसके बाद आप इसमें ऐड कीजिए नीम की खली। नीम की खली आप सिर्फ एक मुट्ठी यूज़ करिए। देखिए ये सिर्फ तीन चीज़ें ही आप ज़रूरी होती हैं इसमें ऐड करना मिट्टी में। अगर बाकी चीज़ें जो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप इन चीज़ों को डालकर मिट्टी को मिक्स कर लीजिए। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। पर मेरे पास थोड़ी सी पोटास थी और हम ये मिट्टी को सर्दियों के फ्लावरिंग प्लांट के लिए बना रहे हैं, तो पोटास फ्लावरिंग प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है, पर बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करना है हमें। एक चम्मच के करीब मैं इसमें पोटास डाल दूंगी। और लाइम पाउडर, जो चूने का पाउडर होता है, वो मैं एक से दो चम्मच इसमें यूज़ करूंगी, क्योंकि चूने के पाउडर से क्या होता है कि जितनी भी मिट्टी की एसिडिटी होती है वो सारी ख़त्म हो जाती है। इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए आप अच्छे से। इस तरीके से आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, अगर आप मिक्स नहीं करेंगे तो मिट्टी में कहीं कहीं न्यूट्रिएंट जाएंगे, कहीं कहीं नहीं जाएंगे, इसलिए आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आप इसको हल्का सा मॉइस्ट कर लीजिएगा। मॉइस्ट करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जितनी भी चीज़ें हमने मिलाई हैं इसमें वो सारी एक साथ कंबाइंड हो जाएं, रिएक्ट कर लें और मिट्टी को अच्छा बना दें। इस तरीके से आप, लेकिन सौगी मत कीजिएगा इस मिट्टी को, हल्का सा मॉइस्ट कर लीजिए। और मॉइस्ट करने के बाद इस मिट्टी को आप ढक दीजिए। ढकने के लिए आप इसमें एक और बोरी का यूज़ कर सकते हैं ऊपर से, या फिर इस तरीके से कोई तसला वगैरह डल डालकर आप रख कर इसको ढक सकते हैं। पर इस मिट्टी को ढकना बहुत ज़रूरी है। ढकने से जब ये मॉइस्चर की वजह से अंदर जब ये मिट्टी आपस में ये सारी चीज़ें मिलेंगी तब ये मिट्टी बहुत अच्छी हो जाएगी। आप इस तरीके से मिट्टी को हफ्ते से दस दिन तक आप इस तरीके से ढक कर रखिए। बीच में दो से तीन दिन में इसको मॉइस्ट करते रहिएगा। इस तरीके से अगर आप रिचार्ज करके आप सर्दियों के फ्लावरिंग प्लांट लगाएंगे तो देखिएगा इस बार आपके गार्डन में कितने बढ़िया फ्लावर आते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. See you in next video. Bye bye.